अगर आप कोई भी एस्टेनो का गौर्मेंट का तियारी कर रहे हैं गौर्मेंट जॉब के लिए तो यह आपके लिए काफी इंपॉर्ट महत्पुन सावित होगा तो उमीद करती हूं कि आपको पसंद आएंगे अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ सेयर करना ना भूले तो थ्री तक काउंट करूंगी उसके बाद में डिक्टेशन स्टार्ट करूंगी महोदे अक्सर मैंने उस गहरे खजानों में गोते लगाएं हैं जिसमें गुजरे जमानों के खयालात सपने और तजूर्बे दबे पड़े थे लेकिन तकदीर और इस्तीती ने मिलकर साजिस की और मुझे उस सुन्दर और सुनियमित जिंदगी से खीच कर देश के इतने अनपड़ लोगों के बीच लापटका मैं बहुत से पुरुस और इस्तियों से मिला उसमें से अधिकांस ने इस्कूल और कॉलेज की सकल भी नहीं देखी और नराज की तरफ से या नीजी तोर पर की गई सिक्छा की बेवस्था ने ही उन पर कोई असर डाला आखिर सिक्छा से बढ़कर आकरसक और एहमियत रखने वाली चीज आज और क्या है लडाईयों में जूजती इस दुनिया में दुख भरे हैं जगड़े हैं और हजारों समस्याएं हैं जो हमें सता रही है ऐसे वक्त में मुनासिफ सिक्छा के अलावा और किस से हम सांती पा सकते हैं और कैसे इन समस्याओं का हल निकाल सकते हैं मुझ जैसे अनाडी आदमी के लिए पेचीदा सवालों पर यहां चर्चा करना कहां मुनासिब होगा यह पेचीदा सवाल तो विसेसग्यों के लिए हैं लेकिन विसेसग्य के विसेस रूप से चीजों को देखने के तरीके एक खत्रा है हो सकता है कि चीजों को देखने में उचित द्रिष्टी कोन उसका न रहे और सामूहिक रूप से वह जिन्दगी को देखना भूल जाए पेरग्राफ इस खत्रे के खिलाफ इंतजाम करना होगा खास तोर से इस वक्त में जबकी जिन्दगी के नियू को ही चुनोती दी जा रही है और वह जगडे में पड़ी है सिक्षा के पीछे आपका धे और उदेश क्या है जरूर ही आप बढ़ती पीड़ी को जिन्दगी के लिए तयार करते हैं पर आप जिन्दगी को किस साचे में ढालना चाहते हैं क्योंकि अगर उस साचे की साफ तस्वीर आपके दिमाग में न होगी तो जो सिक्षा आप देंगे वह दिखावटी और दोस्पुन होगी उदेश भी उसमें कुछ न होगा और आपकी समस्याएं और कठनाईयां बढ़ती ही जाएगी बहुत जमाने से सिक्षा का आदर्स आदमी की तरक्की करना रहा है जरूरी तोर पर यही आदर्स रहना चाहिए क्यूंकि बिना आदमी की तरक्की के समाजिक प्रगती नहीं हो सकती लेकिन आज आदमी की वह चिंता भी जन साधारन को सामने रख कर करनी चाहिए नहीं तो सिक्षित आदमी असिक्षित जन समू में गर्क हो जाएंगे और किसी भी हालात में क्या यह मुनासिब है तो फ्रेंट यह था 80 वर्ट पर मिनट के स्पीड से हिंदी डिक्टेशन उमीद करती हूं कि आपको पसंद आये होंगे अगर पसंद आये तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ सेर करना न भूले मिलते हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तो